नमस्कार, welcome to HP Amit education. 7 अप्रैल 2024 को हिंदी का एग्जाम हुआ है, उसमें पेपर वन में क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए थे उनको हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हमारी कोशिश है कि कौन-कौन से आंसर जो राइट हो सकते हैं, बाकी जो ऑप्शनली Answers key में आएंगे वही इसमें राइट आंसर होंगे, बट फिर भी हम यहाँ पर इसको डिस्कस कर रहे हैं। अभी बहुत से एग्जाम होने हैं तो उनको जब आइडिया मिलेगा कि किस टाइप के क्वेश्चन जो पेपर वन से पूछे गए हैं। Himachal Pradesh public service commission का जो नया एग्जाम का पैटर्न है, फर्स्ट टाइम क्लास सी के लिए नया पैटर्न जब वो यहाँ पर पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा दिया गया है। इसमें जो फर्स्ट पेपर है ये क्वालिफाइंग नेचर का 35% आपको इसमें मार्क्स लेने हैं। 50 क्वेश्चन में लगभग आपने इसमें 18 क्वेश्चन जो है ठीक करने थे। तो इसमें मॉडरेट एग्जाम था, ना ही ज्यादा डीप क्वेश्चन थे ना ही ज्यादा इजी क्वेश्चन थे। कुछ क्वेश्चन काफी डीप पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चन बिल्कुल इजी पूछे गए हैं, तो इस तरीके से बैलेंस बनाया गया है। फर्स्ट क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश में से नहीं गुजरती है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, झेलम, रावी, ब्यास या फिर सतलुज। हिमाचल प्रदेश में पांच मुख्य नदियां हैं, रावी, सतलुज, ब्यास, यमुना और चिनाब। झेलम यहाँ पे नहीं गुजरती है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटी नृत्य को दुनिया के सबसे बड़े लोक नृत्य के रूप में Guinness book of world record में सूचीबद्ध किया गया था, तो ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है। 2015 में लगभग नौ हजार आठ सौ बानवे जो वुमेन्स थी उन्होंने एक साथ डांस किया था, तो उसे गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में जब सूचीबद्ध किया गया था, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट बिल्कुल राइट है। और कुल्लू का दशहरा मोस्ट मोस्ट फेमस है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम हिमाचल में मनाते हैं, तो उसमें माधव राय मीन्स के कृष्ण से संबंधित ही बहुत सी झांकियां हमें देखने को मिलती हैं, उनकी रासलीला हमें देखने को मिलती है। इस क्वेश्चन में बोथ स्टेटमेंट्स राइट हैं और कथन वन कथन टू दोनों इसमें राइट हैं। तो यहाँ पर आप जो ऑप्शन उसको देख सकते हैं, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू दोनों इसमें राइट हैं। ये एक तरह का करंट अफेयर का क्वेश्चन है, बट ये काफी पुराना क्वेश्चन है, अभी बुक्स में ऐसे क्वेश्चन हमें नहीं मिलते हैं, अपडेट नहीं हो पाती हैं, बट ये क्वेश्चन एक तरह का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अगर आप ध्यान से सोचें, ध्यान से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें, क्वेश्चन नंबर 18, तो ये भी एक इजी क्वेश्चन है। जब 1951 में फर्स्ट आम इलेक्शन हुआ था तो स्टार्टिंग में नवंबर मंथ में ही यहाँ पर इलेक्शन हो गया था, क्योंकि बर्फ पड़ती है और जो श्याम सरन नेगी हैं वो भी डिस्ट्रिक्ट किन्नौर के हैं, और किन्नौर पहले चीनी तहसील का ही पार्ट था, महासू में तहसील थी, और जो पांगी वाला एरिया है ये भी एक टफ एरिया है, तो यहाँ पर इलेक्शन पहले हो गए थे। तो इस क्वेश्चन की जो राइट स्टेटमेंट है वो ऑप्शन ए इसमें राइट है कि हिमाचल प्रदेश की जो चीनी और पांगी तहसीलें हैं यहाँ पर सबसे पहले वोट जो है वो 1951 में हुए थे। 1951-52 में यहाँ पर आपको डेट दी है, 52 में जो है गवर्नमेंट बनी थी। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर वो ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखो ये भी इजी क्वेश्चन है। कुछ क्वेश्चन है जो आगे डीप पूछे गए, उसमें हो सकता है कि ना समझ आए। अब हिमाचल प्रदेश कितने रियासतों से मिलकर बना है? हिमाचल प्रदेश की फाउंडेशन 15 अप्रैल 1948 को 30 रियासतों से मिलकर हुई है, जिसमें 26 शिमला हिल की थी और 4 जो पंजाब हिल की थी। तो टोटल मिलाकर 30 रियासतें थी और 15 अप्रैल 1948 को हिमाचल प्रदेश की फाउंडेशन हुई है। हम हिमाचल जो डे है वो भी 15 अप्रैल को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि उस 1948 में 15 अप्रैल को हिमाचल प्रदेश की फाउंडेशन हुई थी। तो ये भी एक इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स आपको दी हैं। क्वेश्चन नंबर 20 कि स्टेटमेंट वन बोलती है कि हिमाचल प्रदेश विधानसभा ने पंचायती राज अधिनियम 1994 में पारित किया, जिसे 23 अप्रैल 1994 में लागू किया गया था। तो कहीं ना कहीं ये राइट स्टेटमेंट है। ऐसे क्वेश्चन ज्यादातर जो कंसर्न डिपार्टमेंट होते हैं, जो कंसर्न डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर कैडर के एग्जाम्स होते हैं वहां पर पूछे जाते हैं। बट अभी 50 क्वेश्चन में आपको 18 क्वेश्चन राइट करने हैं, तो कुछ क्वेश्चन डीप डाले गए हैं, जिसमें ये भी जो सेकंड स्टेटमेंट ये थोड़ी सी डीप है। इसमें बोला गया है कि हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम की धारा 197 डी के अनुसार अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षण केवल ग्राम और ब्लॉक स्तर पर प्रदान किया गया है। स्टेटमेंट सेकंड जो है ये जो ट्राइबल एरिया उनसे रिलेटेड है, गांवों से जो ब्लॉक समितियां होती हैं, जिला परिषद होती हैं, उनके संबंध में यहाँ पर प्रावधान किए गए हैं। तो ट्राइबल एरिया से ये संबंधित हैं। यहाँ पर 97 क से लेकर 97 ज तक जो भी प्रावधान किए गए हैं, यहाँ पर डी की बात हो रही है, ग की बात हो रही है, तो पंचायतों में पदाधिकारियों के लिए स्थानों का आरक्षण जो है इसके अंतर्गत दिया गया है। ये ट्राइबल एरिया से संबंधित जो है वो स्टेटमेंट है। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है, आप यहाँ पर देखें कि स्टेटमेंट वन राइट है और स्टेटमेंट टू रॉन्ग है, तो उसके अकॉर्डिंग जो राइट आंसर बनता है वो ऑप्शन सी। ऑप्शन सी में जो स्टेटमेंट वन ये राइट है और स्टेटमेंट टू इनकरेक्ट है, तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम अपनी तरफ से आपको आंसर बता रहे हैं, ये हो सकता है कि ऑप्शनली आंसर की में थोड़े बहुत डिफर करें, बट जो पॉसिबिलिटी है राइट आंसर की वो ही आपको हम यहाँ पर बता रहे हैं। बाकी uh, जब ऑप्शनली आंसर की आएगी तभी ये uh, सारा क्लियर होगा। बट आप यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, कौन सा कथन गलत है? सम्राट जहांगीर के कांगड़ा अभियान का उल्लेख उनकी आत्मकथा बायोग्राफी तुज़ुक-ए-जहांगीरी में हमें मिलता है, तो उससे हमें जो जानकारियां मिलती हैं, सम्राट जहांगीर का लिंक जो है कांगड़ा के साथ रहा है, साथ ही साथ फिरोज शाह तुगलक का लिंक भी रहा है, जैसे ज्वालाजी मंदिर से उन्होंने बहुत सी बुकें अनुवाद करवाई थी। तो नगरोट जो नगरकोट किला है उसकी घेराबंदी और विजय की जानकारी हमें उन सोर्सेज से मिलती हैं। जो ऑप्शन सी है कांगड़ा किले की जो विस्तृत जानकारी हमें शाह फतेह कांगड़ा में नहीं मिलती है। शाह फतेह देखो, इसमें जब हम इस बुक को सर्च करते हैं तो कोई जानकारी ज्यादा कांगड़ा किले की नहीं मिलती है, तो कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट भी राइट बनती है। और जो फोर्थ स्टेटमेंट है, पहाड़ों के शासकों को लगभग 200 वर्षों तक मुगल शासक अकबर, जब आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही यहाँ पर पढ़ेंगे तो अकबर की जो अधीनता है वो कांगड़ा के राजाओं ने स्वीकार तो करी थी, बट जो कांगड़ा के जैसे कांगड़ा का किला है, कांगड़ा का किला पर अकबर जो है वो कब्जा नहीं कर पाया था। बहुत से जो शासक हैं, जो पहाड़ी शासक हैं, उनके ऊपर अकबर ने तो कब्जा किया था, बट उन्होंने अधीनता स्वीकार करने पर अकबर ने उनको जो छोड़ भी दिया था। तो कहीं ना कहीं बोलते हैं कि अकबर से कांगड़ा का किला नहीं, नहीं जीता गया था। और इस स्टेटमेंट को अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो बोला गया कि पहाड़ों के शासकों, शासकों को लगभग 200 वर्षों तक मुगल शासक अकबर की अधीनता। अब देखो अकबर 200 सालों तक तो रहा नहीं है, अगर आप बाई स्टेटमेंट पढ़ेंगे तो इसमें और बहुत से राजा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ऑप्शन सी ऑप्शन डी इन दोनों में ही इसका राइट आंसर होगा। तो मेरे अकॉर्डिंग जो ऑप्शन डी है कहीं ना कहीं ये स्टेटमेंट गलत है। और कांगड़ा किले के बारे में जानकारी हमें शाह फतेह में इतनी नहीं मिलती है, तो ये स्टेटमेंट भी राइट हो सकती है, क्योंकि इस क्वेश्चन में हमें पूछा गया है कि कौन सा कथन गलत है। तो ऑप्शन डी सी दोनों में यहाँ पर आंसर होगा, पर हमारे अकॉर्डिंग जो इसमें राइट आंसर होना चाहिए, मीन्स की स्टेटमेंट गलत होनी चाहिए, वो ऑप्शन डी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन भी डीप बनाया गया है। जितने भी यहाँ पर न्यायाधीश दिए गए हैं, जैसे के एस पाठक, के एस सेठ, इसको भी हमने डिस्कस किया है क्लासेस में, भवानी सिंह को डिस्कस किया है, लीला सेठ को डिस्कस किया है, बी के मल्होत्रा जो बीच में रहते हैं। तो अगर आपको इनमें से किसी एक का भी डाटा पता होगा, क्योंकि ऑप्शन में option A, option B, option C, D में जो फर्स्ट यहाँ पर जो मेल बनाया गया है वो अलग-अलग ऑप्शन है। अगर मीन्स कि इन चारों में अगर आपको एक के बारे में पता है तो आप इस क्वेश्चन को राइट कर सकते हैं। लीला सेठ फर्स्ट यहाँ पर न्यायाधीश रहे हैं हिमाचल प्रदेश में, महिला न्यायाधीश रहे हैं, तो उनका जो टाइम पीरियड 91-92 में था, तो अगर आपको उनका टाइम पीरियड पता है तो 91-92 यहाँ पर दिए गए हैं। हो सकता है कि स्टेटमेंट यहाँ पर जो सूची सेकंड है यहाँ पर 1991, 1991 आपको दो बार दिया गया है, बट 91, 92 भी यहाँ पर दिया गया है। तो देखें जो लीला सेठ है, ऑप्शन सी की तरफ हम जाएंगे तो यहाँ पर देखें अगर हम मेल मिलाएंगे तो ऑप्शन जो डी बनता है स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर बनता है वो ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो रिपोर्ट्स आती हैं इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट्स में भी हमें ये डाटा मिल जाता है। हिमाचल प्रदेश में पाई जाने वाली स्थानीय पेड़ पौधों की वनस्पतियां जो पश्चिमी हिमालय में भी पाई जाती हैं वह कितनी प्रतिशत हैं? अगर आप इस क्वेश्चन का डाटा ढूंढें, अगर आप सर्च करेंगे तो इसका डाटा आपको मिल जाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी 95%। जो इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट्स आती हैं उनमें आपको बहुत से चैप्टर अलग अलग मिलते हैं। अगर आप जैसे डीप एग्जाम्स की तैयारी करते हैं, ये भी क्वेश्चन भी थोड़ा डीप पूछा गया है, एच एस की तैयारी करते हैं या फिर ऑफिसर कैडेट की तैयारी करते हैं, तो वो हमें एक एक टॉपिक अच्छे से क्लियर करने पड़ता है। तो हमारे बहुत से क्वेश्चन इकोनॉमिक सर्वे की जो रिपोर्ट्स आती हैं, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर लास्ट ईयर के भी पूछे गए हैं और कुछ जो करंट की रिपोर्ट्स हैं उनके थ्रू भी अगर आपको पता है तब भी आप राइट आंसर यहाँ पर कर सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है question number 23 D 95%। Next question, Bharat के भूकंपीय मानचित्र क्षेत्र में जो भूकंपीय क्षेत्र 1983 1984 के अकॉर्डिंग जो फोर्थ संशोधन के बाद हिमाचल प्रदेश को कौन से क्षेत्र में रखा गया है? ये क्वेश्चन बुक में मिल जाता है, आकाश पब्लिकेशन की बुक में मिल जाएगा और बाकी बड़ी बुक्स में भी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो option A, falls in zone five and fourth, fourth और फाइव में रखा जाता है। जो कांगड़ा चंबा वाले एरिया हैं, ठीक है, जो निचला हिमाचल है उसमें मोस्टली जोन फाइव जैसे कांगड़ा को केंद्र माना जाता है भूकंप का, तो वो फोर्थ जोन में रखे गए हैं और जो बाहर के हैं वो फोर्थ में है। तो ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसमें भी आपने एक स्टेटमेंट गलत बतानी है। आपको चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं। जो सेकंड स्टेटमेंट है, श्रीखंड की हाइट फीट में सत्रह हजार समथिंग बनती है। श्रीखंड हाईलाइट में भी रहता है, आप न्यूज़पेपर में भी देखते हैं और सोशल मीडिया में भी देखते हैं कि श्रीखंड में आपको किस किस तरीके की मूर्ति दिखती है। सोने की दिखती है, सोने की तो नहीं होती है। तो आप डायरेक्ट यहाँ से बता सकते हैं कि ऑप्शन बी जो है वो रॉन्ग है। ना ही चरस को कप के आगे कप में रखकर वहां पर जलाते हैं, तो ऐसी कोई प्रथा वहां पर नहीं है। तो जो स्टेटमेंट बी है ये इसमें रॉन्ग है। अगर आप एक को भी पकड़ लें कि एक में भी, जैसे इसमें तो क्लियरली मेंशन किया गया कि सोने की आकृति, सोने की आकृति थोड़ी है उसमें, वो तो पत्थर का बना हुआ है। आप श्रीखंड करके सर्च करें आपको सामने वो दिखता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी। जिनके अभी एग्जाम्स होने हैं उनको हम यही बोलेंगे कि Paper-1 में जो बोथ लैंग्वेजेस हैं हिंदी और इंग्लिश, उनके ऊपर अपनी कमांड करें। 20 क्वेश्चन में वहां से ही आप 10 से 12 क्वेश्चन आराम से ठीक कर सकते हैं अगर आपकी कमांड होगी। बाकी अगर आप स्किप भी करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं अगर आपको नहीं आते हैं तो। बाकी जनरल अवेयरनेस Hpgk से आपने 5-6 क्वेश्चन ही ठीक करने हैं, तो इतना टफ भी नहीं है। बाकी इसमें डिपेंड करेगा कि किसकी कितनी जब वो तैयारी है, कितने उनके बेस क्लियर हैं, तभी आप ये क्वेश्चंस कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट से क्वेश्चन है। बाकी जो आकाश पब्लिकेशन की बुक्स या फिर जो जगमोहन बलोखरा की बुक है उसमें भी जो डाटा दिया गया है वो भी जो नई इकोनॉमिक रिपोर्ट है उससे मिलता जुलता है, उससे भी आप आंसर बता सकते हैं। हिमाचल प्रदेश में लगभग जो अभी इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट आई है उसमें 80% जो एरिया है वो वर्षा पे डिपेंड करता है एग्रीकल्चर के लिए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो इसमें गलत है। और सबसे ज्यादा बारिश कहाँ पे होती है हिमाचल में? कांगड़ा में होती है, उसके बाद दूसरे डिस्ट्रिक्ट आते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। तो बहुत स्टेटमेंट्स इस क्वेश्चन में रॉन्ग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट अभी की है इसमें तो डाटा पुराना पूछा गया है, बट जब आप अभी की देखेंगे तो उसमें भी बताया गया है जैसे 82% जो फूड प्रोडक्शन है वो हिमाचल में सेब का है। सेब का उत्पादन के लिए शिमला सबसे ज्यादा जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन में असेंडिंग ऑर्डर पूछा गया है, तो असेंडिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा जो फूड प्रोडक्शन होता है हिमाचल में वो होता है शिमला में, उसके बाद कांगड़ा में और मंडी में। मंडी और कांगड़ा में का मार्जिन बिल्कुल कम सा है, जैसे 16.17% मंडी का होता है और 17.10% कांगड़ा का होता है। बट कांगड़ा यहाँ पे मेंशन नहीं है, यहाँ पर शिमला, मंडी, कुल्लू और किन्नौर मेंशन है। तो जो ऑप्शन डी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसमें असेंडिंग ऑर्डर आपसे पूछा गया, बढ़ते क्रम में पूछा गया है, तो जो ऑप्शन डी है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है ये अनएम्प्लॉयमेंट से संबंधित है और ये पुराना डाटा पूछा गया है, 2021-22 का पूछा गया है, बाईस सौ तेईस का भी डाटा आ गया है बट ये पुराना पूछा गया है। बोला गया कि according to periodic labour force survey the unemployment rate in Himachal Pradesh stood at 3%, 4%, 5% and 6%। जो 2021 और 22 की रिपोर्ट है उनके अकॉर्डिंग 4% है और जो 2022 और 23 की रिपोर्ट है उनके अकॉर्डिंग 4.4% है। बट यहाँ पर 21 और 22 की पूछी गई है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी।
लैंग्वेज पार्ट को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, इनके आंसर्स को डिस्कस करेंगे। So let's start the video. Direction for question 31 and 32, fill in the blanks with the correct option. आपका क्वेश्चन है Jaiveer fell blank the chair, तो कौन सा आएगा यहाँ पे? From, by, if, off and in. तो इसमें जो है वो आपका राइट आंसर है option C, off. Jaiveer fell off the chair. Next question है one should do blank duty. तो यहाँ पर जो है इस क्वेश्चन का जो है वो फोर ऑप्शन में ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, one should do one's duty. Next है आपकी direction for question 34 and thirty thirty three and thirty four. In each question select the appropriate word that is opposite in meaning to the underlined word. यहाँ पे जो ये सेंटेंस लिखा गया है उसमें आपका ये जो है वर्ड्स थर्टी थ्री एंड थर्टी फोर में अंडरलाइन किए हुए हैं, इनके एंटोनिम बताने हैं, it means के अपोजिट बताने हैं। तो आपका जो है क्वेश्चन है thirty three, Ajay's first lecture in the class was a fiasco. तो इसका जो है वो आपका क्या आएगा राइट आंसर ऑप्शन सी, ठीक है, फिएस्को का एंटोनिम होता है आपका सक्सेस, सफलता। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी फोर, सेम एंटोनिम ही आपने बताना है। What people lack in the current times is compassion. तो यहाँ पर जो है वो आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D indifference. Next question है direction for question thirty five and thirty six, read the following sentence and choose the part which has error. ये आपका जो है स्पॉटिंग द एरर से क्वेश्चंस हैं दोनों, तो इसमें जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। The fraud cases have been, यहाँ पे have been या ना हैड बीन का यूज होना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी सिक्स है, इसमें आपका कौन से सेंटेंस में एरर है, तो इसका राइट आंसर है option C, finance ministry was not में आपका एरर है। Next question, direction for question number आपका thirty seven and thirty eight, fill in the blanks with the correct one word substitute. One word substitution से आपका ये क्वेश्चन है दोनों। तो आपका क्वेश्चन है the medicine prescribed by the doctor is considered to be the blank which cures all diseases. तो इसका जो है वो थर्टी सेवन का राइट आंसर आएगा ऑप्शन बी, पेनिकिया। पेनिकिया तो यानी कि रामबाण, राइट। नेक्स्ट आपका थर्टी एट है, one who is a great lover of books is called. तो उसको क्या बोलते हैं ग्रेट लवर ऑफ बुक्स को? इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी बिब्लियोफाइल। नेक्स्ट आपका है direction for question thirty nine and forty, given below are some idioms phrases followed by four alternative meaning to each, choose the correct option.
यहाँ पे हरकुलियन टास्क जो है इसके लिए आपका इडियम फ्रेजेस क्या रहेंगे, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D very difficult. Forty question है आपका इंग्लिश सेक्शन से आपका फेयर एंड स्क्वायर, इसका जो वन वर्ड आपका जो इडियम फ्रेजेस रहेगा तो ऑप्शन ए अपराइट रहेगा। ये थे हमारे इंग्लिश सेक्शन से uh, जो है आपके क्वेश्चन। अब हम हिंदी सेक्शन को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। किस विकल्प के सभी शब्द पर्याय के रूप में उपयोग में लाए जा सकते हैं, ठीक है, ये आपको फोर ऑप्शन विजिबल हैं। तो इसमें जो है वो सभी एक दूसरे के पर्याय हैं ऑप्शन आपके बी में। सदन, निलय, निकेतन, मंदिर, धाम, ये सभी आपके जो है वो पर्याय हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाक्यों के रेखांकित पदों और कारकों के निम्नलिखित युग्मों में से उपयुक्त है, कौन सा सही है? इसका जवाब वो आपका बिल्कुल सही है, राइट आंसर सी। रचना अपने मित्र को उपहार भेजेगी, कर्म कारक है क्योंकि यहाँ पर जो उपहार, ठीक है, पद है इसको आपका रेखांकित, तो इसमें कारकर्ता ने कर्म को, कर्म को, ठीक है, तो को आपका विभक्ति चिन्ह परसर्ग का यूज किया गया है, बिल्कुल सही, बाकी में आपका गलत यूज हुआ है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, सचिन आता होगा वाक्य का काल है, तो यहाँ पर जो है वो आपका राइट आंसर है ऑप्शन बी, संदिग्ध वर्तमान, ठीक है। अब यहाँ पे संदिग्ध मतलब डाउटफुल है ना, आता होगा, नहीं भी तो आ सकता है, ठीक है, संभावना नहीं है यहाँ पर, यहाँ पे संदिग्ध डाउट, ठीक है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निश्चित संख्यावाचक विशेषण का भेद नहीं है, तो इनमें से कौन सा नहीं है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, परिमाण बोधक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ आ जाती तो मैं चलता, यह वाक्य क्या है? तो यहाँ पर तो आया है तो ये आपका कौन सा है? ऑप्शन सी, मिश्र वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समालोचन में है, तो इसका जो है वो बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन ए, एक उपसर्ग है और एक आपका प्रत्यय है, ठीक है। सम और लोचन दो से मिलकर बना है ना, तो सम उपसर्ग है, लोचन आपका इसमें जो है वो आपका प्रत्यय है। नेक्स्ट है आपका 47, व्याकरण की दृष्टि से उपयुक्त वाक्य है। तो व्याकरण की दृष्टि से देखो, यह सुनते ही उसका प्राण निकल गए, तो उसका नहीं आना था, उसके प्राण निकल गए, ये आना था, तो अशुद्ध हो गया। इस पर आपका हस्ताक्षर अपेक्षित है, तो इस पर यहाँ पर क्या आना था कि इस पर आपके हस्ताक्षर अपेक्षित हैं, तो ये भी गलत है। मैं कल आपका दर्शन करना चाहता हूँ, यहाँ पे क्या आना था कि मैं कल आपके दर्शन करना चाहता हूँ, तो ये भी गलत हो गया। मैं गुरुजन को नित्य प्रणाम करता हूँ, ये बिल्कुल आपका व्याकरण की दृष्टि से उपयुक्त वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर रहा हूँ ना, इस वाक्य में न अव्यय है, कौन सा है, किस अर्थ में है? तो मैं कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पर क्या है, निश्चय के अर्थ में कि हाँ मैं कर रहा हूँ ना, ठीक है, option B is the correct answer. Next है, गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता हैं, आपका जन्म पोरबंदर में हुआ था, उद्धरण उपयुक्त उद्धरण में आया सर्वनाम जो आपसे आपका बना है, ठीक है, ये आपका क्या है, तो मध्यम पुरुष है, निजवाचक अन्य या आपका निश्चयवाचक। तो देखिए यहाँ पर आप जो है यहाँ पे मध्यम पुरुष भी ले सकते हैं आप, या फिर इसको सी, ठीक है, अन्य पुरुष में भी आता है ना आपका ये, ठीक है। बाकी ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग हम इसको देखेंगे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, किस वाक्य में सात शब्द का संज्ञा के रूप में उपयोग हुआ है? तो ये भी इसमें आपका वैसे तो ये आंसर ए सही हो सकता है कि मेरे और पड़ोसी के बच्चे साथ पढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि पड़ोसी और बच्चे होने का यह संबंध है ना, संज्ञा है, ठीक है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन ए करेक्ट है। बाकी आ, आप भी यहाँ पर जो है अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, करेक्शन कर दी जाएगी। बाकी ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग जो है हम आपको बता देंगे। तो ये थे हमारे pgthindi Paper-1 के लैंग्वेज पार्ट के जो है क्वेश्चन जिनको हमने यहाँ पर डिस्कस किया। आई होप आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर कर दें। इसी तरह के और भी वीडियोस अपडेट के लिए आप चैनल को जो है साथ जुड़े रहिएगा। आज के इस वीडियो में इतनी, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, have a good day, bye bye.